मस्कार दोस्तों, अगर आपने SSC GD का फॉर्म 2024 में भरा है, तो ये तीन गुड न्यूज आप लोगों के लिए है, इसमें गुड न्यूज भी है, बैड न्यूज भी है, तो ये तीनो न्यूज आप सुल लीजे, आपका यहाँ पर एक मिनट लगेगा, लेकिन SSC GD का फॉर अगर आप लोगों ने 2024 में भरा है, तो ये आप लोगों के लिए बहुत ही लावजायक होगा, क्योंकि अगर आप एक्जाम सेंटर पर जाते हैं, तो आपके साथ ये गलती ना हो, साथी साथ डॉक्मेंट वरिफिकेशन में गलती आप से ना हो, और यहाँ पर बात करेंग साथ के उसी तरह के से प्राक्टिस कीजाए, सबसे पहली बात करें, बहुत बच्चों का फॉर्म यहाँ पर रिजेक्ट हो रहा है, और साथ ही साथ अभी जो रिजेक्ट नहीं हो रहा है, वह बाद में बहुत बच्चे छट ना जाए, जो गलती पिछले साल वाले बच्च साम और फिजिकल निकल जागा, तब बनवा लिजेगा, ताकि आप वहाँ दिखा पाईएगा कि मेरे पापा इसी कास से बिलॉंग करते थे, तब हम बनवाया हैं, अगर आप फॉर्म बनने के बाद बनवाते हैं, तो आपको डीवी में छाटा भी जा सकता है, वहाँ पर 50- क्योंकि SSC खुद लिख देता है, कि आप किसी भी कार से बिलॉंग करते हैं, तो आपको बनवा लेना है, अगर यहाँ पर बात करें हम, जनरल कैंडिडिट वालों के लिए भी, तो यहाँ पर जेखो, इस बार एक्जाम में वहाँ पर जैमर्स लगे बहे रहेंगे, यह बा जो तुम फोटो वहाँ पर अप्लिकेशन में दिये हो, वही फोटो ले जाने का कोचिस करो, लेकिन अगर नहीं है, तब तुम दूसरा फोटो ले जा सकते हो, ठीक है, तो उसमें भी आपको भगाया नहीं जाएगा, और जो आपका आधार कार्ड या पैन कार्ड लेके जा तो मैं आप लोगों को सुचीत करूँगा, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार